टीम इंडिया के साथ कुछ भी हो और रिशब पंद का जिक्र ना हो ऐसा बहुत कम होता है बता दे हर बात पे पंद का जिक्र करना फैंस की अबादत सी बन चुकी है जिहां नियुजिलेंड के खिलाफ जब वन डे सीरेज में पंद को मुखा नहीं मिला तब भी पंद को लेकर फैंस काफी जादा नाराज थे जिहां आप सभी को बता दे फैंस लगातार उन्हें वापिस लाने की मांग कर रहे थे लेकिन कैप्टन कोहली ने उनकी जगा पर केल राहूल से विकेट किपिंग करवाई थी लेकिन अब आपको बता दे टेस्स सीरीज से केल राहूल बाहर है और बाहर खूब मोज मस्ती कर रहे हैं रहां बता दे केल राहूल ने हाली में अपने इंस्टेग्राम अकाउंट पर एक तस्वीर भी शेयर करी है जो कि आप हमारी इस खास रिपोर्ट में साफत और पर देख पा रहे होंगे जिसमें केहल राहूल इस फोटो पर ट्रोल हो गए हैं बता दे आपको और राहूल किस फोटो पर लोग पंत का भी लगातार मजाग उड़ा रहे हैं जी हाँ पंत को लगातार लोग ट्रोल कर रहे हैं और पंत का लगातार मजाग भी बना रहे हैं तो चली आपको बताते हैं आखिकार पूरा माजुरा क्या है जी हाँ दरसल फोटो में कियल राहूल जिस बच्ची के साथ दिख रहे हैं वो टीवी प्रेजेंटर जदिन की बेटी है फैंस राहूल की इस फोटो को पंत की उस फोटो के साथ जोड़ने में लगी है जो पंत की 2018 में उस्टेरिया दोरे से सामने आई थी जब पंत ने कुछ इस तरह कैमपेंड की बेटी को गोध में उठाया हुआ था वो तस्वीर आप खास तोर पर हमारे इस रिपोर्ट में देख पा रहे होंगे दिरसल 2018 में उस्टेली और भारत की बीच में किमपेंड ने पंत पर दवाब बनाने के लिए उनका मजाग बना कि पास पहुच गए थे तो अब राहुल ने जब बच्चे के साथ फोटो शियर करी है तो फैन्स खूब पंत का मजाग बना रहे हैं इन दोनों फोटो को कनेक्ट करकर फैन्स सोचल मीडिया पर तरह तरह घी बाते कर रहे हैं तो जली आपको बताते हैं क्या कुछ लिखते को पंत ज्रिहां यहां पर आयान ने लिखा है कि पंत के पास एक ही तो जौब थी अब वो भी राहुल ने छीन ली है तो इससे हम पंत के लिए काफी ज्यादा उदास हैं ज्रिहां जहां पंत बेबी को लेकर तस्वीर सामने आई हैं उनकी 2018 की उसे लिया दोरे की उसे लेक रहुल क्या कर रहे हैं कि अल्राहुल अब पंत की नोकरी खाती नजर आ रहे हैं ड्रुयां आगे एक और सान ने लिखा है नाव बैटर बेबी सीटर दान रिशव पंत तो इस तरीके से लगातार पंत को लेकर सोशल मेडिया पर धच्रिया उड़ाए जए रही हैं उनकी त रहे हैं, जर रहे हैं?